Hello students, how are you? I hope you all are fine and safe at home. Students, आपके लिएक surprise नहीं. आपको खुद क्यास करना है कि मैं माज किस पे बेश चैप्टर करा रहे हैं, ओके? काम इलते हैं ये सब? कौन है ये? कैस कैस? टाइगर. और ये कौन है? मस्त मस्त? अलिफान्ट. And this is? कौन करता है ये सब मिलते का हैं हमें? येस? जंगल में. कहां मिलते हैं? जंगल में. तो आज का हमारा चैप्टर किस पे बेश रहे हैं? जंगल पे बेश रहे हैं. लेकिन जंगल में हो क्या रहा है? जंगल में हो रही है. जंगल में क्या हुआ है? So our today's chapter is a battle in the जंगल और अब हम जंगल में जाएंगे कैसे? Guess guess हम अपनी कार देकर तो जंगल में जाएंगे नि ने तो elephant आएगा और हमको दबा देगा तो guess what हम किस पे जाएंगे? यदि आपको जंगल की सैर करनी है तो आपको जाना पड़ेगा सफारी में अब सफारी क्या होती है वो मैम आपको चैप्टर में बताएंगे लेकिन आप इचीज मैम को बताएंगे किया आपने कभी कुई जंगल देखा है मैमने तो होती है तो है आपने बताएंगे कि आपने जंगल देखा है कि आपने आपने जंगल देखा है कि आप मैम कोच का इक्स्पियेंस बताओगें तो है Okay, you will write on one page and WhatsApp to me on my school number, okay? Then I will see your experience of the jungle. चलो अब आज हम experience लेते हैं, आपने imagination jungle का. It's not a reality of jungle, but हमारी imagination ऐसी होगी कि आपको लगेगा आप real में jungle में. चलो चले हैं फिर jungle में, get ready, सब पूरे हिमत से आएंगे jungle में. Because here are lots of tigers, okay? Shall we start? So, जैसा कि मैं हम पहले ही आपको hint दे चुके हैं, हमारा chapter कौन सा है? A battle in the jungle. क्या है? A battle in the jungle. So, start with Wama. अब हम jungle में जाएंगे कैसे? सब रेडियो न हम jungle में जा रहे हैं, okay? सब रेडियो जाओ? Get ready? चलो. अब जंगल में क्या क्या साथ लेके जाना है, हम देखते हैं, सफारी एक जर्णी होती है, जिसमें लोग क्या करते हैं? wild animals को observe करते हैं. बिटा, wild animals क्या होते हैं? ये बताओ मुझे. wild animals, वो animals होते हैं, जो कहां रहते हैं? जंगल में रहते हैं. Like, lion, tigers, elephants. in their natural surroundings. अपनी natural surroundings में. natural surroundings क्या होती है? वो environment, forest का जहां वो रहना चाहते हैं. जहां वो अपने आपको अच्छा फील करते हैं. जैसे हमारा natural environment क्या है? हमारा natural environment हमारी society है, हमारा घर है. जहां आपने आपको comfortable फील करते हैं. अब elephant को हम घर में तो नहीं लाके रख सकते हैं. elephant को घर में ला सकते हो? ले मता ना, बेटा कभी गलती से भी. घर का सारा समान तैस नैस कर देंगे. tigers को ला सकते हो? मैं तो डर के भाग जाओंगी, आपका तो मुझे पता नहीं. Okay, now come, read this list of rules to be followed on a safari. सफारी में कौन-कौन से rules follow करने, इसको ध्यान से पढ़ रहो क्योंकि हम तो जंगल में जा रहे हैं न? put a tick against the rules, data important, और जो rules important हैं, उनके आगे हम टिक करेंगे, okay? maintain silence in the jungle, जंगल में silence maintain करना पड़ेगा, करना ही पड़ेगा, वरना shore किया तो आके हमें lion खा जाएगा, अब shore मत करना, okay? तो यह हमारे लिए important है, तो इसको करो, tick, आपके पास book है, तो अब अपना page number 60 open करो, और maim के साथ-साथ book work करो, okay? तो first maintain silence in the jungle, tick on this, tick कर दिये इस पर, सबको interest आ रहे हैं, it's so interesting, हम जंगल में घुम रहे हैं, ध्यान रखना, listen to and obey your guide at all the times, all time आपको अपने guide को listen करना है और obey करना है, अब सो करना ही पड़ेगा, वरना कोई भी animal कहां से भी आ सकता है, ध्यान रखना, tick on this, it's also important, take your waist back with you, अपना waist back अपने साथ लेना, ये कोई इतना important नहीं है, do not stay in the safari vehicle at all times, all time safari में नहीं रहना, safari में रहना पड़ेगा, okay? so, it's also not important, click photographs of all the animals by going near them, इनके पास जाके फोटोग्राफ्स लेना, important है, पंगा मत ले लेना, कहीं lion और tigers के पास जाके उनकी फोटोग्रीक करने का, नहीं तो हमारी फोटोग्रीक हो जाएगी, okay, so, tick on, take your waist back with you, हमारा take your waist back with you, इतना important नहीं है, पर थोड़ा सा important तो है, okay, and now, try to avoid wandering around in the jungle at night, night में जंगल में इदर उदर खुमने का avoid करना, ये तो बहत ही जादा important है, ये जंगल में, night में इदर उदर घुमोगे, तो खुदी घुम जाओगे, ध्यान रखना, okay, ये तो थे कुछ rules, जो में जंगल में follow करने है, ठीक है, अब next part में आते हैं, आपको क्या करना है, look at the rules that you left out, जो rules हमने left out कर दी है, मतलब हमने two rules left out किये न, why do you think they are unimportant, आप ऐसा क्यों सोचते हो कि वह unimportant है, what other rules should people actually follow instead of them, इसके लावा क्या क्या आपको follow करना चाहिए, okay, आपको घर पे ये सब चीज़ें discuss करनी है, अपनी family के साथ, और फिर आपको ये homework करना है, do or don't, कि सफारी में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, पहले आपको ये खुछ से करना है, मैं हम आपको इसका solution भी देंगे, don't worry, लेकिन पहले आप खुछ से कोशिश करोगे, so करने की, okay, I hope कि आज की class में आपको बहुत enjoy किया होगा आपने, okay, bye bye, have a nice day,